हैं आर पार और आज आर पार में मैं UCC पर सबसे बड़ा सर्वे लेके आया हूं। नागरिक कानून यानी UCC पर सियासत तो खूब हुई, तू तू मैं मैं का दौर भी सबने देखा, धर्म के कुछ सेल्फ डिक्लेयर्ड ठेकेदार भी मैदान में कूद पड़े, लेकिन जिसके जीवन पर UCC से सबसे ज्यादा असर पड़ेगा उनके मन की बात ना किसी ने बताई, ना कोई सुनाएगा, ना किसी ने पूछी, ना सुनी। इसलिए आज इस बेहद खास शो में हम UCC पर महिलाओं की राय देश के सामने रखने जा रहे हैं। ये UCC पर अब तक का सबसे बड़ा सर्वे है जिसका नतीजा आज पूरा देश जानना चाहता है। कश्मीर से कन्याकुमारी तक, असम से गुजरात तक हमारे तमाम रिपोर्टर्स की टीम ने ग्राउंड जीरो पर उतरकर मुस्लिम महिलाओं से सीधे सवाल पूछे, जिसके बाद सच सामने आया है, जिसे सुनकर और जानकर कई लोगों के पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी, यकीन मानिएगा। तो अगले एक घंटे अपने बच्चों के भविष्य के लिए और इस देश के भविष्य के लिए जरूर देखिए आर पार का ये super duper special edition UCC पर क्या है देश का मूड यानी भारत का मूड।
कश्मीर से कन्याकुमारी तक 25 राज्य, 8035 महिलाओं के मन की बात, आठ सौ चौरासी रिपोर्टरों का ग्राउंड सर्वे, समान नागरिक संहिता पर सबसे बड़ा जनमत, वो सर्वे जिसका पूरे देश को है इंतजार, क्योंकि राजनीतिक वार पलटवार तो बहुत हो चुका, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की सोच भी सामने आ गई, लेकिन बड़ा सवाल उन लोगों का है जिनके जीवन पर UCC से वाकई फर्क पड़ने वाला है। तो अगले एक घंटे जरूर देखिए भारत के सबसे बड़े मीडिया नेटवर्क का सबसे बड़ा सर्वे, UCC पर क्या है देश का मूड।
और इस समय ट्विटर पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर मेरे को लाखों व्यूअर्स के मैसेजेस आ रहे हैं। सब कह रहे हैं कि देश का मूड क्या है, अमीश जी इसे जल्दी से जल्दी जल्दी बताइए हमें। लेकिन अब मैं आपके सामने कुछ अहम सवाल रखूंगा। यह सवाल क्या है? सर्वे में मुस्लिम महिलाओं से जो सवाल था, पहला सवाल, शादी, तलाक, गोद लेने और संपत्ति के अधिकार पर एक समान कानून का समर्थन आप करते हैं? और इसका सोर्स जैसा मैंने आपको बताया, News18 का मेगा सर्वे, 8000 से ज्यादा लोगों से बात करी, महिलाओं से बात करी, हां कहती हैं 67.2, नहीं कहती हैं 25.4 और कुछ नहीं कह सकते 7.4। दूसरा सवाल, मुस्लिम पुरुषों को चार महिलाओं की शादी का हक होना चाहिए, इसका जवाब क्या आता है? हां में आता है 17.4, नहीं में आता है 76.5 और कह नहीं सकते 6.1। यानी आप सोच के देखिए, हां की श्रृंखला सिर्फ 17% और ना की श्रृंखला 75% का मार्जिन क्रॉस कर रही है। यह अपने आप में एक बड़ा पैगाम है, एक बड़ा मैसेज है, एक बड़ा संदेश है। महिलाओं और पुरुषों का संपत्ति में उत्तराधिकार बराबर का होना चाहिए, यह सवाल जब पूछा तो जवाब क्या आया News18 के मेगा सर्वे में? जवाब आता है हां बयासी परसेंट से ज्यादा, नहीं ग्यारह परसेंट और कह नहीं सकते छह परसेंट, साढ़े छह परसेंट के करीब इसको लगा लीजिए। अब मैं बढ़ता हूं आगे। चौथा सवाल जो कि बड़ा महत्वपूर्ण सवाल था, दूसरे धर्म के बच्चों को गोद लेने का अधिकार होना चाहिए, तो जवाब आया मुस्लिम महिलाओं का हां बिल्कुल होना चाहिए, sixty four point, sixty four point nine percent, sixty four point nine percent ये आंकड़ा आया, नहीं बाईस पॉइंट नाइन परसेंट, तकरीबन तेईस परसेंट और कह नहीं सकते बारह परसेंट। बढ़ता हूं मैं आगे। पांचवा सवाल जो हमारा था और बहुत महत्वपूर्ण सवाल, सभी बालिग लोगों को अपनी संपत्ति के लिए वसीयत का अधिकार होना चाहिए, यह भी जब मुस्लिम महिलाओं से सवाल पूछा गया तो इसका जवाब क्या आया? सत्तर परसेंट के करीब, अराउंड 69.3 परसेंट हाँ, यस, नो 16.6 परसेंट, कह नहीं सकते तो चौदह दशमलव एक परसेंट। अगला सवाल, छठा सवाल, और इस सवाल में हमने पूछा तलाक लेने के बाद बिना बाधा के दोबारा शादी की इजाजत होनी चाहिए, तो सर्वे में मुस्लिम महिलाओं ने क्या कहा? खुद जवाब आंकड़े आपको बता रहे हैं। हरे निशान के साथ तिहत्तर परसेंट से ज्यादा महिलाएं कहती हैं हां, नहीं कहती हैं अठारह परसेंट और कह नहीं सकते कहती हैं आठ पॉइंट तीन परसेंट। तो यह News18 का मेगा सर्वे है। लेकिन अब आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण सवाल क्या था हमारा, उसके बाद मैं इस चर्चा को आगे बढ़ाऊंगा। वो था News18 के मेगा सर्वे का सवाल, क्या महिलाओं और पुरुष दोनों की शादी की उम्र इक्कीस साल होनी चाहिए, जिसके ऊपर सबसे बड़ा विवाद है। और इसमें मुस्लिम महिलाओं ने करीब करीब वन, वन साइडेड आंसर दिया है, अराउंड 78.7 परसेंट। यस, नहीं की श्रेणी आप देखते हैं, देख सकते हैं सोलह परसेंट और कह नहीं सकते 4.7, अर्थात पांच परसेंट के करीब है। लेकिन यह बहुत बड़ा, बहुत बड़ी राय है, बहुत बड़ी राय है अपने आप के अंदर, जिसमें अठारह अठहत्तर परसेंट का आंकड़ा सामने आ रहा है। तो ये, इस सर्वे का लब्बो लबाब है, निचोड़ है। लेकिन मैं अब आगे बढ़ता हूं और आज मेरे साथ कौन-कौन मेहमान जुड़ रहे हैं इस बड़े दिन के ऊपर, ये वाकई बहुत बड़ा दिन है। मेरे साथ सुभाषा है इस विषय पर बात करने के लिए, जानी मानी लेखिका है, उनका अभिनंदन है। रिजवान अहमद है, पेशे से वकील है, उनका अभिनंदन है। आ, मेरे साथ इस चर्चा में आ, Nasir Hussain, member of parliament Congress के जुड़ेंगे। मेरे साथ इस चर्चा में आ, जुड़ रहे हैं अजीज खान प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, शदाब चौहान प्रवक्ता नेता पीस पार्टी के, आप तमाम लोगों का स्वागत है। अश्विनी उपाध्याय सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, उनका भी अभिनंदन है। आपका इस चर्चा में स्वागत है। मैं इसकी पहला आ, कमेंट शादाब और अजीज आपसी से लेता हूं। आपने ये सात सवाल पूछे, हमने जो सात सवाल पूछे इसके सातों के जवाब आपने सुने। लगता है शादाब तक आवाज दी जा रही है। अजीज खान आपके पास आता हूं मैं। अजीज, हमने ये सात सवाल आपसे हमने जो पूछे मुस्लिम महिलाओं से, और ये कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक सवाल आ, आ, हमने मुस्लिम महिलाओं के पास गए, हमने सवाल पूछे और जिसके जवाब हमने देखे, तो यानी लगभग लगभग पचहत्तर परसेंट सत्तर परसेंट के आसपास मुस्लिम महिलाएं UCC के पक्ष में है, उसके प्रावधानों के पक्ष में है।
जी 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 अभी इसमें देखिए, आपका जो सर्वे है निश्चित तौर पे बहुत ही सटीक है, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि आपने एक बहुत बड़ा सैंपल लेकर के सर्वे किया है। इस सर्वे पे मेरा कोई सवाल नहीं है, क्योंकि सर्वे आपने खुद ही लिया है और खुद ही आप उसको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। वो वही वाली वही वाली बात है ना कि जो कहते हैं कि लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार तुम्हारा लिखा। सब हम सवाल थोड़ी खड़ा कर सकते हैं, हम सिर्फ अपनी बात को रख सकते हैं। देखिए, पहली बात तो यह है कि समाजवादी पार्टी पहली बात यह कहना चाहती है कि समाजवादी पार्टी का जो स्टैंड है UCC पे वो स्पष्ट है। स्पष्ट यह है कि आप पहले ड्राफ्ट लाइए, आपकी मंशा क्या है, आप चाहते क्या हैं, आप चाहते क्या है ये बता नहीं रहे, हल्ला ढेर कर रहे हैं। पूरे देश में हल्ला है कि साहब UCC लाएंगे, UCC लाएंगे। अरे भाई लाएंगे तो आप क्या लाएंगे, पहले तो स्पष्ट करिए। आपने ना सर्वदलीय बैठक किया, ना आपने सर्वधर्म बैठक किया। साहब आप कह रहे हैं कि मैं राय मंगा रहा हूं, साहब वो लॉ कमीशन राय मांग रहा है, तो साहब एक तरफ वो राय मांग रहा है, दूसरी तरफ मोदी जी कह रहे हैं साहब बहुत आवश्यक है, सिर्फ चर्चा हो रहा है।
जी।
मैं कहना चाह रहा हूं चर्चा से नहीं बात बनने वाली है।
अच्छा, एक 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 आपने बोला, आपने बोला लश्कर भी तुम्हारा है, अखबार भी तुम्हारा है, तो मैं मैं ये कह दूं, आ, न, मैं ये कह दूं ना ये अखबार है ना ये लश्कर है।
अगर आपका स्टैंड क्लियर है, अगर स्टैंड क्लियर है तो स्टैंड सामने रखिए आप।
ये कहावत बड़ी पुरानी हो गई। आज की जो नई कहावत है वो ये है कि मुस्लिम महिलाओं की जो मन की बात है वो हमने आपके समक्ष रखी है, जो कि एक बड़े सैंपल साइज के थ्रू है। अब उनके मन की बात को भी आप ना समझो, उनके दिल की बात की भी आपको आप ना समझो, तो ये दिक्कत आपकी है, ये दिक्कत मेरी नहीं है। Point number one. Point number two, Subrashtra, हम ये कह, सुब्राष्ट्र तक आवाज नहीं जा पा रही, रिजवान अहमद का मैं रुख करता हूं। रिजवान अहमद, हो सकता है सरकार के दिल में खोट हो, हो सकता है, ये तो किसी के पता नहीं है, bjp के मन में कोई बहुत बड़ी खोट हो, कोई बहुत बड़ी चाल हो, लेकिन ये जो मुस्लिम महिलाएं हैं जिनसे हमने सवाल पूछा, और सैंपल साइज अगर मैं आपको बताऊं तो करीब करीब 8035 से ज्यादा, 8000 से ज्यादा महिलाओं से ये सवाल पूछे गए, और ये एक बड़ा सैंपल साइज है। क्या इन सबके दिल में भी खोट है? क्या ये भी सब आ, मोदी सरकार के पक्ष में है, bjp के पक्ष में है?
जी शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम। देखिए, आपके सैंपल पे, आपके मेहनत पे कोई प्रश्न नहीं उठा सकता, लेकिन जब तलाक के बिद्दत पर लड़ाई लड़ी जा रही थी और चार पांच औरतें सुप्रीम कोर्ट में लड़ाई लड़ रही थीं, तो आंख से मैंने ज्यादा नहीं बोल रहा, सौ, दो सौ, पांच सौ, हजार औरतें भी जंतर मंतर पर मुस्लिम औरतें उन तलाक तलाक बिद्दत के खिलाफ लड़ने वाली औरतों के साथ खड़ी होते नहीं देखी थी। ये तो है जो घटना हो चुकी है।
जी।
अब अमीश भाई, यहां पर जो मुझे बताया गया, हम लोग बात कर रहे हैं UCC की, लेकिन जो आपका सर्वे है वो ये बता रहा है कि शायद बात हो रही है एमसीसी की, यानी मुस्लिम सिविल कोड की। अगर हमें अमीश भाई सिर्फ muslims के समाज में जो कुरीतियां हैं, मैं मानता हूं डंके की चोट पर चार शादी बिना का कोई लॉजिक नहीं है, चिट्ठी लिख के तलाक का कोई लॉजिक नहीं है, लड़की को प्रॉपर्टी में आधा हिस्सा देना जिसको वो कानूनी तौर पर रिकवर भी नहीं कर सकती, कोई लॉजिक नहीं है, बेवा को हिस्सा ना देना, ये कोई लॉजिक नहीं है। मैं चार बार बोलूंगा, चालीस बार बोलूंगा, लेकिन अगर मुद्दा सिर्फ मुस्लिम का है तो फिर गवर्नमेंट UCC के चक्कर में ना पड़े, मैटर को कॉम्प्लिकेट ना करे, ट्राइबल्स को इन्वॉल्व ना करे। सीधे मैं कहता हूं मुस्लिम पर्सनल लॉ एक्ट 1937 को अमेंड कर दे और छुट्टी पाए इस प्रॉब्लम से। लेकिन अगर मुद्दा UCC का है तो फिर मुस्लिम, अच्छा अमित शाह जी जाके वहां बोला है कि क्रिश्चियन इसका हिस्सा नहीं होंगे। अरे भाई, क्रिश्चियन हिस्सा नहीं होंगे तो UCC कैसे हो गया? तो पहले सरकार ये तय करे ये मुस्लिम सिविल कोड ला रही है या UCC ला रही है, फिर उस हिसाब से मैं अपनी बात रखूं ना। अगर एमसीसी ला रही है तो मैं कहता हूं शरीयत एक्ट को अमेंड कर दो, सारी प्रॉब्लम ही खत्म हो जाएगी। लड़की की शादी उसमें 21 साल कर दो, तलाक को अबॉलिश कर दो, खत्म कर दो बात को।
ठीक है जी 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 वारिस पठान, वारिस पठान जी, वारिस पठान का मैं रुख करता हूं।
कंफ्यूजन क्या है? कंफ्यूजन क्या है ये?
वारिस पठान, ये सर्वे के नतीजे आपने देखे जिसमें आ, हमने जो सात सवाल पूछे उन साते सातों सवालों के जवाब वो जवाब इस सर्वे के अंदर हमने रिजल्ट्स के तौर पर दिखाए हैं जो लगातार स्क्रीन पे चल रहे हैं। मेरा बेसिक पॉइंट ये है, शादी, तलाक, गोद लेने और संपत्ति के अधिकार एक सा, समान कानून यानी यूनिफॉर्म लॉ होना चाहिए उसके लिए। इसके ऊपर मुस्लिम महिलाओं ने कहा है 67.2 परसेंट हाँ, और मुस्लिम पुरुषों को चार महिलाओं से शादी करने का हक होना चाहिए, उस पर नो कहा है छिहत्तर परसेंट से ज्यादा नहीं। तो मैसेज तो साफ है, सोसाइटी तो ये चाहती है हो जाए, आप लोग क्यों नहीं चाहते?
देखिए <clears throat> देखिए अमीश भाई, दो बातें हैं इसके अंदर मैं बताना चाहूँगा आपके माध्यम से दर्शकों को। बात नंबर एक तो मोदी का UCC क्या है? क्या UCC सबके लिए आ रहा है कि खाली मुसलमानों के लिए आ रहा है? बात नंबर दो ये भी आती है कि जब लॉ कमीशन ने 2018 में कह दिया था कि लाने की ज़रूरत नहीं तो फिर क्यों लाया जा रहा है? बात नंबर तीन ये है कि आपने जो सर्वे कराया वो मुसलमान महिलाओं के मन की बात आपने जान ली, आठ हज़ार लोगों का आपने सर्वे कराया, तो आपने ये पार्शियलिटी क्यों दिखाया?
जी।
आपने हमारी ट्राइबल महिलाओं का सर्वे क्यों नहीं कराया? आपने हमारी क्रिश्चियन बहनों के सवाल जवाब क्यों नहीं किए? आपको ए I D M के में भी तो हमारी काफी महिला बहनें, उनको भी आपको सवाल करना चाहिए था कि आप क्यों रोक रहे हैं, आप क्यों अगेंस्ट में हैं ये UCC लाने के, तो बात बनती ना। तो आपके सर्वे को मैं मानता नहीं, ये जीरो नंबर वन सर्वे फालतू है, कुछ काम का नहीं है। बात नंबर चार, सर्वे हम क्यों क्यों हम ऑब्जेक्ट कर रहे हैं UCC का?
नहीं नहीं, मैं तो नेताओं की बात ही नहीं कर रहा, मैं तो आम महिलाओं की बात कर रहा हूं। आने वाले दिनों में हर हर जगह जाकर हम सर्वे करेंगे।
नहीं, आपने बताया मुसलमानों की महिलाओं की बात, आपने मुसलमान,
एक सेकेंड, हर जगह जाके हम सर्वे करेंगे। ये सर्वे का पहला एडिशन है। पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर सुनिए वारिस, वारिस पूरी बात को सुनिए, वारिस पूरी बात को सुनिए।
आपने,
ये सर्वे का पहला एडिशन है।
हाँ,
ये जो रिजल्ट्स आए हैं इस पर आपका जवाब क्या है? आप बेचैन क्यों हैं इसके नतीजे देखकर?
हमारा जवाब साफ है, सर्वे फालतू है, इसमें कोई तथ्य नहीं है, कोई तर्क नहीं है, कुछ नहीं है, क्योंकि इसमें सिर्फ मुसलमानों का सर्वे किया गया है, महिलाओं का। हम चाहते थे आप आदिवासी महिलाओं का सर्वे करवा के लाए, ट्राइबल महिलाओं का, का क्रिश्चियन महिलाओं का सर्वे नहीं ला सकते आप, नहीं ला सकते।
तो यानी आपके लिए 8000 महिलाओं की राय फालतू है, यानी 8000 मुस्लिम बहनों की राय फालतू है आपके लिए।
मुस्लिम बहनों की इतनी फिक्र है तो बिल्किस बानो के कातिल रेपिस्ट को क्यों छोड़ दिया खुली फिजाओं में?
नहीं, मैं तो आप एक बिल्किस बानो की फिक्र कर रहे हैं, मैं तो मैं तो मैं तो 8000 महिलाओं का सर वारिस वारिस भाई वारिस भाई मैं तो 8000 महिलाओं महिलाओं की बात कर रहा हूं जिनको आपने फालतू करार दे दिया।
मुस्लिम बहनों की इतनी फिक्र है तो कर्नाटका में हमारी बहनों को एग्जाम देने जाना था हिजाब पहन के, उनको क्यों नहीं जाने दिया हिजाब पहनकर? मुस्लिम महिलाओं की इतनी अगर आपको फिक्र है तो डिमांड ड्रिवन स्कॉलरशिप क्यों नहीं देते हमारी बहनों को?
Subhrashtra wants to react to this, Ashwini Upadhyay wants to react to this.
मेरी तो बात कंप्लीट करने दो, अगर तत्व की बात कर रहा हूं मेरी बात तो कंप्लीट करने दो।
Shubhrashtra, नहीं नहीं, you completed your point. Okay, आपने अपनी आप
तो Uniform Civil Code खाली मुसलमानों के लिए आ रहा है या देश के तमाम लोगों पे लगने वाला है?
ये यूनिफॉर्म सिविल कोड सबके लिए आ रहा है।
हमारे हिंदू भाई बहन भी इससे खुश नहीं है।
Uniform Civil Code अगर आएगा तो देखिए, अभी हमने जो सवाल पूछे, मैं उस उस पोल के ऊपर आपका नती, आपका रिएक्शन चाहता हूं। शुभराष्ट्र, आठ हजार पैंतीस आठ हजार पैंतीस
कई को आपने सवाल पूछा, ट्राइबल वुमेन को क्यों सवाल नहीं पूछा?
जी।
मेरी बात तो साफ है।
महिलाओं की राय, आठ हजार पैंतीस महिलाओं की राय फालतू है।
प्लुरलिज्म को
आठ हजार पैंतीस महिलाओं की राय फालतू है।
देखिए आमिश जी, आमिश जी, मैं वारिस पठान जी के इस वक्तव्य से बिल्कुल भी अचंभित नहीं हूं। ये हमेशा से मुस्लिम महिलाओं की आवाज को दबाने का प्रयास इनकी पार्टी करती रही है। इनके यहाँ जो पर्सपेक्टिव है ऑल इंडिया मुस्लिमीन का, उस उन उस मुस्लिमीन में मुस्लिम पुरुष हैं और वो मुस्लिम पुरुष हैं जो प्रोग्रेसिव नहीं है। मैं बहुत दावे के साथ और बहुत जिम्मेवारी से ये बात कह रही हूँ, वरना आप बताइए ना कि कोई व्यक्ति जो कि सुप्रीम कोर्ट में, जो कि खुद लॉ की जानकारी रखता हो, वो Uniform Civil Code पर यह सवाल कैसे उठा सकता है कि ये केवल मुस्लिमों के लिए होगा?
जी।
अगर ये Muslims के लिए केवल होता तो इसका नाम Uniform Civil Code क्यों होता? यूनिफॉर्मिटी का मतलब ही होता है, यही होता है कि वो सबके लिए लागू होगा। तो इस तरीके के सवाल उठाना भी अपने आप में बहुत ही बचकानी हरकत है।
दूसरी चीज मैं बोलना चाहती हूँ, इसको कहा गया कि मोदी का UCC है, यह भी कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि UCC,
दूसरी बचकानी हरकत ये है कि UCC का मतलब ही नहीं समझा रहे हैं आप लोग।
वारिस भाई मैं आपके, मैं आपके बीच में नहीं बोली थी और मैं, मैंने कोई बिल लेकर, मैं कोई बिल लेकर के नहीं आई, मैं ना सांसद हूं ना आपकी तरह नेता हूं, इसीलिए आप मुझसे सवाल मत पूछिए, सरकार से सवाल जरूर पूछिए। मैं आपसे सवाल पूछूंगी क्योंकि देश की जनता होने के नाते मेरा हक है कि मैं पक्ष और विपक्ष दोनों से सवाल पूछूं।
ठीक है दीदी बोलिए जी, पूछ।
जी, मुझे इतना सम्मान देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद वारिस भाई।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात
मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि जब आप सुप्रीम कोर्ट का हवाला देकर कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि UCC लागू नहीं होना चाहिए, तो फिर आप बाबा साहेब अंबेडकर का हवाला क्यों नहीं देते जब उन्होंने कहा था directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में डालते हुए इसको कहा था कि जब हमारे देश में ऐसी व्यवस्था हो जाएगी, ऐसा माहौल बन जाएगा तो हम Uniform Civil Code जरूर लेकर के आए। इसीलिए मैं अभी इसको फंडामेंटल राइट नहीं, मैं इसको डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में डाल रहा हूं। तो क्या आजादी के सत्तर सालों के बाद, सात दशकों के बाद, आप जैसी पॉलिटिकल पार्टी के एक्टिव रहने के बाद भी ऐसा क्यों नहीं हो पाया कि हम Uniform Civil Code पर एक स्वस्थ बहस कर सकते हैं जिसमें ये राजनीति का पुट ना हो कि ये
आप सुनिए, आप सुनिए,
का जवाब
मोदी का
सुनिए,
ठीक है।
UCC है, ये
Subhrashtra, let Waris reply,
सुनिए, आप, आप
Ambedkar का भी UCC हो सकता है।
let Waris reply, let Waris reply.
सुनिए, मैंने आपकी बात सुना बहन सुब्रास्ता दीदी, मैंने आपकी बात सुना, मेरी बात मुझे बोलने दो, जवाब देने दो। अरे उन्होंने मेरे को सवाल किया, मैं जवाब देना चाहता हूं।
Yes Waris
मैं डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के दिए हुए संविधान की बात करना चाहता हूं। मैं मोदी जी का दोहरा रवैया है ना, ये हम लोगों के सामने एक्सपोज करना चाहता है। भारतीय संविधान के भाग चौथे में अनुच्छेद thirty six to fifty one निर्देशक सिद्धांत से संबंधित है, जिसमें बातों पर चर्चा की गई है शराबबंदी, न्याय, मुफ्त कानूनी सहायता, लोगों की सुरक्षा, श्रमिकों के लिए समानता, लेकिन समान नागरिक संहिता पर यह सब जोर क्यों नहीं?
जी। बड़ी खबर, देवेंद्र फडणवीस ने रिएक्ट किया है News18 के मेगा सर्वे पर, जो इस समय हम News18 इंडिया पर दिखा रहे हैं आर पार में। इस समय देवेंद्र फडणवीस ने रिएक्ट किया है UCC पर, News18 के सर्वे पर देवेंद्र फडणवीस ने बोला है कि सर्वे पर देवेंद्र फडणवीस का बयान आया है, ऑफिशियल बयान आया है, सर्वे से जन भावना पता चली है। यह सर्वे जन भावना को दिखा रहा है, सभी लोग UCC के समर्थन पे हैं। सही समय पर पीएम जन भावना को समझ के काम करेंगे, एक बड़ा मैसेज दिया है। विरोधियों की आंखें खुलेंगी इस सर्वे के बाद, यह भी कहा है। वारिस पठान, आपकी आंखें खुली या आप अभी भी भरी दोपहरी आंखें बंद रख के कहना चाहते हैं अंधेरा है?
आंखें खुल गई। आपने फडणवीस का दिखा दिया। आज मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के पास गए थे, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और हमारे पार्टी प्रेसिडेंट असदुद्दीन साहब केसीआर के पास गए थे, पूरा उनको समझाया कि UCC नहीं आना चाहिए, उन्होंने कहा ठीक है नहीं आएगा। वहां पर आंध्र प्रदेश के ही जय जगन्नाथ रेड्डी भी थे, उन्होंने भी कहा नहीं लाएंगे, क्योंकि आज आज तेलंगाना की असेंबली पहली वो थी जिन्होंने एनआरसी सीए के खिलाफ भी बिल पास किया था, क्योंकि वो प्लुरलिज्म को बचाना चाहते हैं। जो राज्य देश के प्लुरलिज्म को, सेकुलरिज्म को, डाइवर्सिटी को बचाना चाहता है, वो राज्य इस UCC के टोटल खिलाफ था, खिलाफ है, खिलाफ रहेगा, क्योंकि ये हमारे देश।
ओके अश्विनी, अश्विनी अश्विनी उपाध्याय अश्विनी अश्विनी उपाध्याय अश्विनी उपाध्याय अश्विनी Upadhyay react to this let react to Waris.
की प्लुरलिज्म को खत्म करने वाला है। इससे हमारे हिंदू भाई बहनों को नुकसान है, ट्राइबल्स को नुकसान है, नागालैंड के अंदर नुकसान है।
Okay okay okay
हाँ एक मिनट, देखिए मैंने सबको ध्यान से सुना अमित भाई, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूं दो मिनट का टाइम मुझे भी दे दीजिए। पहली बात तो पर्सनल लॉ बोर्ड को मैं रिस्पॉन्स नहीं करूंगा क्योंकि वो एनजीओ है और भारत में करीब 20 लाख एनजीओ हैं। जमीयत को भी मैं उत्तर नहीं दूंगा, जमीयत जैसे भारत में करीब 25 लाख धार्मिक संगठन है, इसलिए Jamiat personal law board important नहीं है। हाँ इंपॉर्टेंट है ओवैसी साहब क्या कह रहे हैं या सिब्बल साहब क्या कह रहे हैं, चिदम्बरम साहब कह रहे हैं, क्योंकि ये लोग सांसद हैं जिन्होंने संविधान की शपथ लिया है। संविधान की शपथ में बहुत स्पष्ट शपथ लेते हैं हमारे सांसद कि मैं इस संविधान को अक्षरशः पालन करूंगा। अब अक्षरशः पालन करने के बाद ये कहना कि आर्टिकल 44 नहीं आना चाहिए, इसका मतलब अपने संविधान, अपनी जो शपथ है उसके साथ धोखा कर रहे हैं, अपनी शपथ को तोड़ रहे हैं। अब शपथ तोड़ने पे क्या सजा मिलनी चाहिए, क्या इनकी सदस्यता रहनी चाहिए या इनकी सदस्यता जानी चाहिए, मुझे लगता है इस पे चिंतन करने की जरूरत है। जहां तक बार बार मैं देख रहा हूं जो अलग अलग तरीके से बातें हो रही हैं, ये यूनिफॉर्म फूड कोड नहीं है कि लोगों का भोजन एक जैसा हो जाएगा, यूनिफॉर्म ड्रेस कोड भी नहीं है कि सबका कपड़ा एक जैसा हो जाएगा, यूनिफॉर्म जो है ये अपना रिलीजियस कोड भी नहीं है कि सबका धार्मिक सब लोग एक तरीके से एक, एक धर्म मनाएंगे, यूनिफॉर्म कस्टम कोड भी नहीं है कि सबका कस्टम एक हो जाएगा, यूनिफॉर्म लैंग्वेज कोड नहीं है कि सबको एक भाषा बोलनी पड़ेगी, यूनिफॉर्म फेस्टिवल कोड भी नहीं है कि सबको एक तरीके से त्यौहार मनाना पड़ेगा, यूनिफॉर्म एजुकेशन कोड भी नहीं है कि मदरसा मिशनरी स्कूल बंद हो जाएगा।
आपके पास ड्राफ्ट है, आपको मोदी जी ने ड्राफ्ट भेज दिया तो बता दो क्या है ड्राफ्ट में।
और अरे सुन तो लीजिए भैया, सुन तो लीजिए, हाँ मैं बता रहा हूं ड्राफ्ट में क्या होगा, मैंने पूरी बता रहा हूं।
नहीं तो आप बता दो मेरे भाई ड्राफ्ट में क्या है। आपको अगर मोदी जी ने ड्राफ्ट दिया है तो मुझे ड्राफ्ट भेज दो, हमारे पास तो नहीं है।
अरे भैया वारिस भाई, वारिस भाई मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया था, वारिस भाई रिक्वेस्ट किया था,
अगर आपको अमीश देवगन को देना है तो अमीश देवगन को दे दो, हम उनके पास से ले लेंगे और देख लेंगे ड्राफ्ट में क्या है।
Waris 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 उनको तीस सेकंड का वक्त और दे दीजिए ना।
वारिस भाई रिक्वेस्ट किया था, प्लीज आपसे रिक्वेस्ट किया था। हाँ
आपने भी तीन मिनट बोला, वो आपके बीच में चुप रहे।
मैंने
जी
अमित जी, अमित जी मैंने पूरी दुनिया की UCC पढ़ी है, अमेरिका के UCC पढ़ा है, सिंगापुर का पढ़ा है, फ्रांस का पढ़ा है, जापान का पढ़ा है, चाइना का पढ़ा है, इसलिए और संविधान में क्या क्या होगा मैं ये कह सकता हूं, दस चीजें बदलेंगी। शादी विवाह की उम्र समान हो जाएगी इस देश की सभी बहन बेटियों की, शादी का रजिस्ट्रेशन सबके लिए अनिवार्य हो जाएगा, grounds of divorce, procedure of divorce सबका कॉमन हो जाएगा, गुजारा भत्ता देश की सभी बहन बेटियों को मिलेगा, गोद लेने का अधिकार देश की सभी बहन बेटियों को मिल जाएगा, भरण पोषण का अधिकार देश की सभी बहन बेटियों को मिलेगा, विरासत का एक समान अधिकार हो जाएगा, वो बेटी हिंदू की हो या मुसलमान की, वसीयत सबको एक समान हो जाएगा, हम हम दो हमारे दो सब पे लागू हो जाएगा, एक पति एक पत्नी का नियम सब पे लागू हो जाएगा, माता पिता की देखभाल करने का अधिकार सबको मिल जाएगा।
जी। जी। जी जी। ये ये मेरा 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 पॉइंट ये है।
एक बात मैं गारंटी के साथ कहता हूं, एक मिनट, फाइव टेनेट्स ऑफ इस्लाम आप कर लीजिए, फाइव टेनेट्स ऑफ क्रिश्चियनिटी कर लीजिए, फाइव टेनेट्स ऑफ सिखिज्म कर लीजिए, इसको गूगल कर लीजिए।
जी।
इस फाइव टेनेट्स टेनेट्स ऑफ इस्लाम में UCC कहीं इंटरफेयर नहीं करेगा, ना फाइव टेनेट्स ऑफ क्रिश्चियनिटी में UCC इंटरफेयर करेगा, ना five tenets of Sikhism interfere करेगा। जो किसी भी रिलीजन का मूल होता है जिसको फाइव टेनेट्स कहते हैं, उसमें UCC कहीं इंटरफेयर नहीं करेगा।
लेकिन मेरा पॉइंट ये है, देखिए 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 अश्विनी, मैं दस सेकंड में जाना चाहूंगा, ये सर्वे क्या मैसेज दे रहा है?
मैं आपको धन्यवाद देता हूं। मुझे लगता है जब से ये बहस शुरू हुई है, नेटवर्क 18 पहला चैनल है जितने इतने बड़े बल्क एक अपना सैंपल लिया है। मैं आपको धन्यवाद देता हूं, आपने वही काम किया है जो जन भावना है, जो देश चाहता है, देश की सभी बहन बेटियां चाहती हैं। अब देश ये नहीं चाहता कि फ्लैट में ग्राउंड फ्लोर वाले का अलग कानून हो, फर्स्ट फ्लोर वाले का अलग कानून हो, थर्ड फ्लोर वाले का अलग कानून हो। अब चाहते हैं पूरी बिल्डिंग में सबका एक कानून हो, पूरे जिले में सबके लिए एक कानून हो, पूरे राज्य में सबके लिए एक कानून हो, पूरे देश में सबके लिए एक कानून हो।
यानी आपको आपको तो ये बकवास नहीं नजर आ रहा ना,
अब नहीं चाहते कि हमारी चा, हमारी चार बेटियां हैं। मैं अपनी अंतिम बात कंप्लीट कर रहा हूं अमीश, अगर मेरी चार बेटियां हैं, एक हिंदू से शादी करे, एक मुस्लिम से शादी करे, एक पारसी से शादी करे, एक ईसाई से शादी करे, उसका सिविल राइट नहीं बदलना चाहिए। आज की डेट में संविधान नहीं चल रहा है, आज की डेट में बहु बहुविधान चल रहा है, आज की डेट में बहुविधान चल रहा है, hindu का अलग विधान, मुस्लिम का अलग विधान, Parsi का अलग विधान, ईसाई का अलग विधान।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Shadab Chauhan, Shadab Chauhan, Shadab Chauhan, let me get a reaction. Shadab Chauhan, Shadab Chauhan, Shadab Chauhan, Shadab Chauhan. Okay Ashwini, you made your point, you made your point, you got your time. Shadab Shadab Chauhan, ये मैसेज अपने आप में साफ है। क्या महिला और पुरुष दोनों की शादी की उम्र 21 साल होनी चाहिए? सातवां सवाल, जवाब आता है 78.7 परसेंट मुस्लिम महिलाएं कहती हैं हां बिल्कुल होनी चाहिए। इसके अलावा मुस्लिम पुरुषों को चार महिलाओं से शादी का हक होना चाहिए, यानी बहुविवाह की जो बात है उसमें 76 परसेंट से ज्यादा, यानी मेजॉरिटी 76 परसेंट से भी ज्यादा मुस्लिम महिलाएं कहती हैं नहीं होना चाहिए। It is a big no. जन भावना UCC के साथ खड़ी है मुस्लिम महिलाओं के अंदर। Your take.
देखिए अमित जी, अभी UCC का कोई ड्राफ्ट पब्लिक डोमेन में ऑफिशियली नहीं है।
ये सर्वे तो पब्लिक डोमेन में है Shadab ji.
एक तरफ अगर Uniform civil code की बात आएगी तो
Shadab ji, I am really sorry to interfere, I don't interfere, लेकिन ये UCC पर जो सर्वे है ये तो पब्लिक डोमेन में है, ये तो पब्लिक डोमेन में है। ये आ गया आठ हजार मुस्लिम महिलाओं का सर्वे, क्या कहते हैं इसके ऊपर अब आप?
अब तो, मैं वही कह रहा हूं कि आ, अगर मैं पूरी बात रखूंगा जब ही चीजें स्पष्ट हो पाएंगी। अभी Uniform Civil Code का ऑफिशियल ड्राफ्ट अवेलेबल नहीं है।
जी
अगर Uniform Civil Code है तो उसके अंदर जितने भी पर्सनल लॉज हैं, चाहे क्रिश्चियंस के हैं, ट्राइबल्स के हैं, दलितों के हैं, वो सब इंपैक्ट होंगे। सिख इसमें अगेंस्ट में खड़े हो जाएंगे। पूरे देश में तमाम लोग जिनके अपने रिचुअल्स हैं सब खड़े हो जाएंगे।
आप पूरे शदाब, आप आप पूरे आप पूरे आप पूरे आप पूरे आप पूरे आप पूरे समाज की चिंता, आप पूरे देश की चिंता मत करिए।
लेकिन बार बार एक बात सिर्फ मुसलमानों की बात करना ये बिल्कुल सही नहीं है। और अगर कोई एक आदमी या एक लाख, मैं तो कह रहा हूं अगर दस करोड़ लोग भी, मैं कह रहा हूं
मैं आपसे बड़ा पॉइंटेड सवाल पूछ रहा हूं। ये जो सर्वे हुआ है, देखिए ये एक कहते हैं ना, एग्जाम अगर साइंस का है तो आप उसमें मैथ्स के आंसर नहीं लिख के आ जाते, अगर हिंदी का है तो अंग्रेजी के जवाब नहीं लिख, लिख के आ सकते, अगर फारसी का पेपर है तो उसमें आप उर्दू के जवाब लिख के नहीं आ सकते। मेरा सीधा सवाल है आपसे, ये जो सर्वे हुआ है ये क्या मूड बताता है, इसका जवाब दीजिए। सिखों को तकलीफ है सिख बोल लेंगे, ईसाइयों को तकलीफ है वो बोल लेंगे, जैनों को तकलीफ है वो बोल लेंगे, पारसियों को तकलीफ है वो बोल लेंगे। मेरा आपसे सीधा पॉइंटेड सवाल है, UCC पे मुस्लिम महिलाएं क्या कह रही हैं? What this shows?
The undercurrent is what?
देखिए देखिए, मैं मैं सिर्फ मुसलमान, सुनिए, मैं सिर्फ मुसलमानों का रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ, मैं देश की एक राजनीतिक पार्टी का प्रवक्ता हूँ। और चाहे सिख भाइयों पे अत्याचार का मामला होगा, ट्राइबल्स पे होगा, दलितों पे होगा, जैनों पे होगा, सिखों पे होगा, हम क्यों नहीं बात कर सकते? कौन सा तरीका? आप अपने शब्द मत डालिए, मेरी बात मुकम्मल होने दीजिए। आप जो चाह रहे हैं वो नहीं बोलेंगे और सब कुछ बोलेंगे, लेकिन हमें क्या कैसे बोलना है वो उस तरीके से बोला जाएगा। अब आप पूरी बात सुन लीजिए, कोई कुछ भी कहे, जब बात पर्सनल लॉज की आती है तो इसमें बहुत ही स्पष्ट है कि संविधान के अनुच्छेद 25 को सामने रखते हुए इस बात को कह रहा हूँ कि जो कानून लाना है आप ले आइए, हम नहीं मानेंगे।
Ji
और भारत का मुसलमान, दलित, आदिवासी इस देश की खूबसूरती को महसूस करता है।
Ashwini, Ashwini wants to react, Shubhrashtra wants to react.
आप चार लोग को पकड़ के क्या करेंगे हमें नहीं मालूम है, लेकिन हम लोग नहीं मानेंगे और ये कानून देश के संविधान के खिलाफ होगा
Okay ji ji Ashwini first you, Ashwini first you, Ashwini first you, 30 second.
हाँ
और कोई काम असंवैधानिक होगा तो
Ashwini, Ashwini first you,
आ, देखिए
उसके खिलाफ खड़े रहेंगे। संविधान हमने लॉ कमीशन को भी लिखा है।
Ashwini wants to react. Ashwini okay, Ashwini 30 second.
अमित जी, अमित जी, ये बार बार ये हमें अमित जी, मैं इस संविधान को कह रहा हूँ, हमने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को सबने ये तय कर लिया भारत एक सोवरिन कंट्री बनेगा और जिसमें सबको न्याय होगा, सबको समान अवसर होगा, सबको ये we the people of India, we the people of Hindus या we the people of मुस्लिम नहीं, we the people of India.
Himachal Pradesh में मैं जमीन खरीद सकता हूँ, Himachal Pradesh में मैं जमीन खरीद सकता हूँ।
सुनिए, बात कंप्लीट करिए एक बार, इंटरफेयर मत करिए प्लीज।
इसमें ट्राइबल को आप कंक्लूड करेंगे, जॉइंट hindu फैमिली टैक्स रिबेट को आप कंक्लूड करेंगे?
और एक बात जरूर मैं कहना चाहूँगा, एक बार प्लीज अमित, अमित जी, अमित जी, आर्टिकल 13, एक बार मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज इनको बंद कराइए, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं,
नहीं करेंगे। अरे चैलेंज कर रहा हूँ मैं आपको, लाइए तो सही, ओरिजिनल UCC लाइए, हाहाकार मच जाएगा। ये मुसलमानों के खिलाफ नहीं है, ये भारत की मूल आस्था के खिलाफ है।
अच्छा एक बात बताओ, एक सेकेंड, आप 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 ये बड़ा ढोल पीट पीट के, एक सेकेंड, होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, आप शदाब बड़ा ढोल पीट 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 कह रहे हैं कि ये मुसलमानों के खिलाफ नहीं है, ये भारत के खिलाफ है।
ऐसे नहीं। अरे सुनिए तो, एक बार बात तो रोकिए।
भीमराव अंबेडकर क्या भारत के खिलाफ थे? भीमराव अंबेडकर संविधान निर्माता भारत के खिलाफ थे?
अब बाबा, बाबा साहब अंबेडकर ने जो बातें संविधान में कही हैं, क्या सारी की सारी पे अमल हो चुका है?
नहीं, किसके खिलाफ थे वो? ना ना, इधर उधर की बात नहीं, किसके खिलाफ थे भीमराव अंबेडकर?
और, और अगर 20, आर्टिकल 25 से बड़ा नहीं हो सकता आर्टिकल 44,
भीमराव अंबेडकर किसके खिलाफ
अमित,
मैं चैलेंज कर रहा हूँ, 25 से बड़ा नहीं हो सकता 44।
थे? वो भारत के खिलाफ थे क्या? वो चाहते थे, वो कह रहे, वो, वो चाहते थे UCC हो, Uniform Civil Code हो।
और जो 25 के अगेंस्ट में कोई भी कानून बनाया जाएगा जो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में, हम उसको नहीं
अमित जी,
कैसे फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट है?
मानेंगे, नहीं मानेंगे। जो चाहे करिए, नहीं मानेंगे हम लोग उसको, नहीं मानेंगे।
आप, आप बहुत बड़े-बड़े शब्द बोल रहे हैं, आप मुझे एक एग्जांपल बताइए ये फंडामेंटल राइट के पक्ष में है। और मेरा पॉइंटेड सवाल है आपसे, इस देश की लगभग लगभग 79% आ, आ, महिलाएँ कहती हैं आ, कि आ, क्या महिला और पुरुष दोनों को शादी का, आ, शादी की उम्र 21 साल की होनी चाहिए। आप, आप युवा नेता हैं, आपकी राय क्या है इसके ऊपर? क्या राय है आपकी?
देखिए, भारत सुनिए, भारत के अंदर जनता वोट देती है और जनता अपना प्रतिनिधि चुनती है, फिर सरकारें कानून बनाती हैं और उस पर चर्चा होनी चाहिए और चर्चा विपक्ष से होनी चाहिए।
मैंने आपसे जो सवाल पूछा,
एक एक कमेटी बननी चाहिए ना पार्लियामेंट में, डिस्कशन होना चाहिए, जो स्टेक होल्डर से डिस्कशन होना चाहिए।
पिछले पचहत्तर साल से चर्चा ही हो रही है इस देश के अंदर। 370 हटाएँगे हटाएँगे, हटना चाहिए, नहीं हटना चाहिए, हटाना पड़ा ना।
लेकिन आप किसी को उठाएँगे, सर्वे करेंगे, it's not important.
राम मंदिर को लेकर चर्चा ही हो रही है, पचहत्तर साल से होती रही।
Stake holder से कितनी मीटिंग्स हुई अभी तक, लॉ कमीशन ने कितनी बार विपक्षी पार्टियों के साथ डिस्कशन किया है?
मेरा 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 सवाल बहुत डायरेक्ट है, मेरा सवाल बहुत डायरेक्ट है, क्या शादी की उम्र 21 साल होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? आपकी राय क्या है? युवा नेता हैं आप, आपकी पब्लिक, आपकी ऑडियंस भी आपको सुन रही है, जवाब दीजिए।
मैं मैं सु, मैं सुप्रीम सुन लीजिए, मैं सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं हूँ और ना ही मैं डिसीजन टेकिंग बॉडी का मैं हेड हूँ कि मैं जो फैसला करूँगा उसको मानेंगे आप।
नहीं, मैं तो राय पूछ रहा हूँ आपकी। ये जो ये जो महिलाएँ, ये जो महिलाएँ सर्वे कर रही हैं, ये कोई सुप्रीम कोर्ट के जज हैं क्या?
नहीं, मैं तो मैं तो चाहता हूँ कि भारत में एक भी रेप ना हो।
ये जो महिलाओं ने सर्वे हम दिखा रहे हैं, क्या ये सुप्रीम कोर्ट की जज है क्या?
मैं चाहता हूँ मेरी बेटियों की इज्जत न लुटे।
नहीं ना, अपनी राय है।
हर एक घंटे में चार बार महिलाओं के साथ अपराध होता है।
Shubhrashtra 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 Shubhrashtra, your reply is important and entire India is watching it right now.
मैं तो ये चाहता हूं, लेकिन सरकारें नाकाम है, निकम्मी है, ये खाली मुसलमानों को गाली देना।
Your reply is important. आपको क्या लगता है 21 साल उम्र होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए?
बिल्कुल होनी चाहिए आमिष जी। और मैं दूसरी चीज मैं ये कहना चाहती हूँ कि कुछ मुसलमान नेता अपने आप को हमारे देश के आदिवासी समा, समाज का सबसे बड़ा नुमाइंदा बता रहे हैं। मैं ओपन चैलेंज कर रही हूँ, बिना गूगल देखे नॉर्थ ईस्ट की दस ट्राइब्स का नाम ले लें ये नेशनल टेलीविजन पर, बिना गूगल देखे, और अगले तीस सेकंड में ये नाम ले ले दस दस ट्राइबल कम्युनिटीज का, उसके बाद हम
बताइए शदाब, शदाब, आपको ट्राइबल लोगों की बड़ी चिंता थी,
ट्रा, ट्राइब
बात करते हैं।
ट्राइबल लोग, ट्राइब, बताइए, बताइए।
सो,
सवाल है, एक सरल सवाल है।
सुनिए, ट्राइबल नहीं, ये अजीब मामला है इनका। ट्राइबल का नाम लोगे तो आप उनके हमदर्द हो। आ, आप अगर उनकी बात करोगे, मणिपुर के जलने की बात
अरे सरल सवाल है, आप इतना उत्तेजित क्यों हो रहे हैं?
लो मतलब बेसिकली नहीं पता है ना, तो आप क्यों हल्ला कर रहे हैं?
करोगे, जो उनके राइट को छीना, जो जमीनों पे कब्जा किया जा रहा है उसकी बात करोगे तो आप हितैषी नहीं हो, आपको नाम बताना पड़ेगा।
आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट में मिशमी ट्राइब UCC के खिलाफ है या वो है?
फिर यही मैडम कहेंगी हमसे कि उनके बच्चों के नाम बताना पड़ेगा।
आपको पता है? अरे आपको पता है कि जब नहीं पता हो तो क्यों बहस करते हैं आप? आप
फिर यही कहेंगे कि
बच्चों के नहीं,
अपने दायरे में रह करके बात किया
वो जहां रहते हैं
ट्राइब्स के नाम,
कीजिए ना शादाब।
वहां जाकर के सेल्फी खिंचाना पड़ेगा।
आपसे पूछा गया मुसलमान महिलाओं
अरे भारत
बच्चों के नाम नहीं पूछे,
के बारे में, आप बात कर रहे हैं ट्राइबल्स पे, क्यों?
के हर नागरिक के बारे में बात करने का अधिकार नहीं है क्या हमें?
बच्चों के नाम नहीं पूछे, ट्राइब्स के नाम पूछे।
भारत के हर नागरिक के बारे में आपको बात करने का अधिकार है और उसी हर नागरिक होने के नाते मुझे भी सवाल पूछने का अधिकार है,
आप तय करेंगे हमें क्या बात करनी है।
अमित जी।
और यही मैं सवाल पूछ रही हूं तो आप तिलमिला रहे हैं।
आप सवाल पूछिए, कब पर आप पूछिए सवाल।
सिंपल सी बात पूछ रही हूँ आपको, आदिवासियों की
मुझे
नहीं, मैं तिलमिला
फिक्र है ना,
मुझे मुझे ब्रेक
नहीं रहा हूं, आपका
आप बताइए
के लिए, मुझे ब्रेक के लिए
स्वागत है।
झारखंड।
रुकना है, मुझे ब्रेक के लिए रुकना है। बच्चों का नाम नहीं पूछा, ट्राइब्स का नाम पूछा, लेकिन एक महत्वपूर्ण सवाल था और एक महत्वपूर्ण जवाब है। लेकिन इसी बीच एक बड़े नेता ने समाजवादी पार्टी के एक बड़ा स्टेटमेंट दे दिया इस सर्वे के ऊपर। मैं ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं।